Very good morning to all of you. स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ अड्डा सारण में। चलिए फिर मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके, SK JHA सर का साइंस का रेलवे साइंस का प्रैक्टिस सेट उनसठ लेके। अभी तक आपने अंठावन प्रैक्टिस सेट नहीं देखा है तो आपको SK JHA railway science practice के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ज़रूरी है, क्योंकि मैं वहाँ पीडीएफ देता हूँ ताकि आपको रिवीजन में काम आएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए क्लास को शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करने में कंजूसी तो करते ही हैं, लेकिन चलिए कोई बात नहीं है। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो गति क्या होगी। ये वेग समय ग्राफ है, ठीक है, मान लीजिए ये वेग है, ये समय है, ठीक है, ठीक है। अब कह रहा है कि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर है। समय अक्ष के अगर समांतर है कोई रेखा, मान लीजिए इसे हम ए और बी नाम दे दें, तो गति क्या होगी यही पूछ रहे हैं। <clears throat> तो जब भी यदि वेग समय ग्राफ के समय के अक्ष के समानांतर होगा तो गति एक क्या होगी, एक समान होगी। देखिए गति क्या हो जाएगी, एक समान हो जाएगी। तो क्या होगा, ऑप्शन ए आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए कोई भी वस्तु अगर नियत वेग, यानी नियत वेग मतलब क्या हो गया, शून्य त्वरण, जिसका त्वरण क्या होगा, शून्य होगा, से गतिमान होता है, तब वेग समय ग्राफ समय अक्ष के क्या होता है, समांतर या सरल रेखा में होता है। जब त्वरण शून्य होता है तभी समय ये वेग समय ग्राफ समय अक्ष का क्या होता है, समानांतर होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो यह जो ग्राफ दिख रहा है ये आपको क्या दर्शाता है कि किसी वस्तु के समय में परिवर्तन करने पर वेग में कोई परिवर्तन नहीं होता, ये चीज़ भी याद रखिएगा, ठीक है। इस ग्राफ में अगर समय परिवर्तन करने के बाद भी वेग में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कारों की ब्रेकिंग पैड में डैश के गुण को उपयोग किया जाता है। यानी कार का जो ब्रेकिंग पैड होता है उसमें किसका गुण किया जाता है, घर्षण का शून्य प्रभाव, वजन आवेग बल तनाव की क्रिया, या घर्षण का नकारात्मक प्रभाव, या घर्षण का सकारात्मक प्रभाव। तो कारों के ब्रेकिंग पैड में जो होता है घर्षण का सकारात्मक प्रभाव का गुण का उपयोग किया जाता है। क्या होता है, घर्षण के सकारात्मक प्रभाव के गुण को क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। घर्षण बल एक प्रकार का वह बल होता है जो हमेशा क्या करता है, गति के विपरीत कार्य करता है। घर्षण बल यही ना, गति के उल्टा, गति के विपरीत कार्य करता है। मान लीजिए स्पीड जा रहे हैं, ब्रेक लगा दीजिएगा, गाड़ी रुक जाएगा, तो घर्षण ये होता है।
ठीक है, इसमें स्नेहक की सहायता से घर्षण को कम किया जाता है। ठीक है, स्नेहक की सहायता, स्नेहक कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के होते हैं, ठोस स्नेहक, द्रव स्नेहक और अर्ध ठोस। ठीक है, चलिए आशा करता हूँ ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि एक कार की गति किस पर निर्भर नहीं करती, निर्भर नहीं करती है? स्पीडोमीटर पर, दिशा में बदलाव, गतिवर्धन में बदलाव या गति में बदलाव, किस पर निर्भर नहीं करता है? तो एक कार की जो गति होती है ये स्पीडोमीटर पे क्या होता है, निर्भर नहीं करता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, गाड़ी में ओडोमीटर का उपयोग करते हैं जिसके क्या होता है, दूरी मापने के लिए हम लोग करते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी दिए गए द्रव में वस्तु पर कार्यरत उत्प्लावन बल के परिमाण पर निर्भर करता है, यानी कि उत्पन्न बल के प्रभाव पर निर्भर करता है। तरल पदार्थ का घनत्व और उसमें डूबी हुई वस्तु का द्रव्यमान, इसमें डूबी हुई वस्तु का वजन या तरल पदार्थ का घनत्व और इसमें डूबी हुई वस्तु का आयतन जो होता है वही उत्प्लावन बल के परिमाण पर निर्भर करता है। तो यही हमारा ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन निम्न में से कौन सा सबसे उचित है? सबसे उचित कौन सा है? ऊपर काला नीचे सफ़ेद, ऊपर सफ़ेद नीचे काला, ऊपर व नीचे दोनों काला और ऊपर व नीचे दोनों सफ़ेद। आप छाता देखे होंगे तो छाता का जो ऊपर वाला भाग होता है ना वो काला होता है, अंदर वाला सिल्वर कलर का होता है, यानी कि वाइट उसे कह सकते हैं। क्या होता है? सिल्वर कलर होता है। ठीक है, तो ऊपर वाला काला और नीचे वाला सफ़ेद, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये जो विकिरण विधि से के उदाहरण के ये ये है। ठीक है, क्योंकि गर्मियों के दिन में सफ़ेद कपड़ा हम लोग काहे पहनते हैं? क्या कि सफ़ेद कपड़ा इसलिए पहनते हैं कि सफ़ेद कपड़ा ये जो धूप होता है ना उसको रिफ्लेक्ट कर देता है, यानी कि वापस कर देता है। और काला शर्ट पहनिएगा तो क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, जिसके कारण आपको गर्मी बहुत ज़्यादा लगेगा। इसलिए गर्मी में काला कपड़ा हम लोग नहीं पहनते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है? सही की बात कर रहे हैं। दोनों अनुप्रस्थ तरंगे हैं, दोनों अनुदैर्ध्य तरंगे हैं, ध्वनि तरंग अनुप्रस्थ होती हैं और प्रकाश तरंगे अनुदैर्ध्य होती हैं। देखिए ध्वनि तरंग जो होती है ना वो अनुदैर्ध्य होती है और प्रकाश तरंग क्या होती है, अनुप्रस्थ तरंग होती है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन है तो जल में प्रकाश की गति क्या हो जाएगी? म्यू का वैल्यू क्या दिया है? चार बट्टा तीन दिया है, ठीक है। तो म्यू का वैल्यू, तो जल का अपवर्तनांक चार बट्टा तीन ये बराबर कर देंगे तीन गुना ten to the power eight बट्टा भी के, तो यहाँ से भी का वैल्यू क्या आ जाएगा? भी का वैल्यू निकाल देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तितरी के नौ, नौ गुना टेन टू the power आठ बट्टे में चार, यानी कि भी का मान आ जाएगा two point two five into ten to the power eight metre per second. तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि संधारित्र कार्य करता है किस पे? तो संधारित्र कार्य करता है एसी और डीसी दोनों पे कार्य करता है। संधारित्र जो कार्य करता है वो एसी और डीसी दोनों पे कार्य करता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपको सही आंसर हो जाएगा। संधारित्र जो है एक ऐसा व्यवस्था है जिसके द्वारा आवेश की उपयुक्त मात्रा को हम क्या करते हैं? एकत्रित करते हैं, ठीक है। यह डीसी को रोकता है तथा एसी को क्या करता है? प्रवाहित करता है, ठीक है। इसमें समान धातु का समान क्षेत्रफल के दो प्लेट एक दूसरे से दूरी पर रखे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक अवतल दर्पण सूर्य के सामने इस तरह से रखा गया है कि सूर्य की किरणों का अभिसरण दर्पण के मुख्य अक्ष पर पाँच सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर होता है। अब यदि तीन सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाए तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब कितना दूर बनेगा, ठीक है। यहाँ पर अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ कितना पे? पाँच सेंटीमीटर पे, तो माइनस का पाँच सेंटीमीटर एफ। दर्पण से मोमबत्ती की दूरी कितनी है? दस सेंटीमीटर है, तो यू क्या आ जाएगा? माइनस का दस सेंटीमीटर। तो दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी यानी कि भी हमको निकालना है। बचपन से फॉर्मूला हम पढ़ते आ रहे हैं कि वन बट्टा एफ बराबर वन बट्टा भी प्लस वन बट्टा यू, ये बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। तो वन बट्टा एफ क्या हो जाएगा? एक बट्टा माइनस पाँच बराबर एक बट्टा भी माइनस का एक बट्टा दस। इस माइनस को इधर भेज देंगे तो इधर आके क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। तो ये एक बट्टा दस माइनस एक बट्टा पाँच बराबर क्या हो जाएगा? एक बट्टा भी हो जाएगा। तो दस और पाँच का एलसीएम क्या हो जाएगा? दस, यानी कि एक माइनस दो बराबर एक बट्टा भी, यानी कि भी बराबर एक बट्टा भी बराबर माइनस का एक बट्टा दस। तो भी का मान क्या आ गया? माइनस का दस सेंटीमीटर। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब मुख्य अक्ष से कितना दूर बनेगा? दस सेंटीमीटर दूर बनेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं सीटी स्कैन में सीटी का अर्थ क्या होता है? तो सीटी स्कैन में सीटी का अर्थ जो होता है कंप्यूटेड टोमोग्राफी होता है। क्या होता है? कंप्यूटेड टोमोग्राफी होता है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता है जितना दोपहर का, क्यों? तो सुबह का सूरज इतना गर्म क्यों नहीं होता है? ठीक है, तो सूरज की किरणें सुबह के समय धीरे चलती हैं, सुबह के समय सूरज ठंडा होता है, या सुबह के समय पृथ्वी सूरज से अधिक दूर होती है, या सुबह के समय सूरज की किरणों को अंतरिक्ष में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। तो सुबह के समय जो होता है सूरज को किरणों को अंतरिक्ष में अधिक दूरी तय करनी होती है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु क्रमांक सत्रह वाला एक तत्व नीचे दिए गए किस परमाणु क्रमांक के तत्व के समान विशेषताएं रखता है, यानी किसका समान विशेषताएं रखता है। देखिए परमाणु सत्रह वाला परमाणु पैंतीस वाला के परमाणु क्रमांक पैंतीस वाला तत्व हैलोजन समूह का तत्व है। ठीक है, तो ये पैंतीस और सत्रह ये दोनों क्या होते हैं, समान विशेषताएं रखते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगर हम अगर इन लोगों का कॉन्फ़िगरेशन हम देख लें, पैंतीस वाले तत्व का अगर कॉन्फ़िगरेशन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो ये होता है one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D ten, four S two, four five. ठीक है, ये पैंतीस का। अगर सत्रह का पैंतीस ब्रोमीन होता है, क्या होता है, अगर सत्रह क्लोरीन होता है तो क्लोरीन का अगर हम देखें तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, दोनों एक ही समूह के होने के कारण दोनों के तत्व समान विशेषताएं रखते हैं। दोनों जो एक समूह के हैं इसलिए इनकी जो क्या होती है, दोनों तत्व क्या होते हैं, समान विशेषताएं रखते हैं। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सहसंयोजी आबंध के दो परमाणुओं के बीच आबंधों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। तो अधिक आबंध की संख्या कितनी होती है, तीन होती है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्न में से कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है। गैस से संबंधित कौन नहीं है, बॉयल नियम, अवोगाद्रो का नियम, चार्ल्स नियम, जूल का नियम। तो जो जूल का नियम होता है ये गैस से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कि जब दो तत्वों को, जब तत्वों को परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है तो पहले तत्व के गुणधर्म आठवें तत्व के गुणधर्मों के समान होते हैं। तो संगीत के नोट्स की तरह इस नियम को जाना जाता है। तो इस नियम को कैसे जाना जाता है? तो न्यूलैंड के अष्टक नियम के रूप में इसे जाना जाता है। क्या जाना जाता है? न्यूलैंड, न्यूलैंड के अष्टक नियम के रूप में तत्वों को परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। तो पहले तत्व के गुणधर्म आठवें तत्व के गुणधर्म के क्या होते हैं? समान होते हैं। देखिए न्यूलैंड का अष्टक जो सिद्धांत है केवल हल्के तत्वों के लिए ठीक से लागू हो पाए हैं। न्यूलैंड का जो अष्टक नियम का जो सिद्धांत है वो हल्के धातुओं के लिए, तत्वों के लिए ठीक से लागू हो पाया है। ठीक है, तो न्यूलैंड का अष्टक नियम के रूप में ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है कि N A two O dash oxide है। एन ए टू ओ क्या है? ये क्षारीय ऑक्साइड है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि अम्ल धातु से क्रिया करके क्या, क्या कौन सा गैस मुक्त करते हैं? तो अम्ल जो है धातु से क्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि चारकोल का निर्माण किस विधि से होता है? तो चारकोल का निर्माण लकड़ी के भंजन विधि से होता है। क्या होता है? लकड़ी के भंजन विधि से होता है। ठीक है, तो ऑप्शन लकड़ी के भंजक आसमान से, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए लकड़ी के हवा के अपर्याप्त मात्रा में जलाकर काष्ठ चारकोल को प्राप्त किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डैश सबसे नमनीय या तन्यशील धातु है। एयू जो होता है ये सबसे नम्न और तन्यशील धातु है, तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए सोना का निष्कर्षण मुख्यतः कैल्वेराइट और सिल्वेनाइट अयस्क के किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा पदार्थ फ्लोरोसेंट ट्यूब में उपस्थित गैस की प्रकृति के आधार पर एक विशेष रंग के साथ चमकता है? तो विशेष रंग के साथ कौन चमकता है? तो प्लाज्मा जो है ये एक विशेष रंग के साथ चमकता है, तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। प्लाज्मा के गुण ठोस द्रव या गैस के गुणों से काफ़ी विपरीत होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि पेयजल आपूर्ति में कोलीफॉर्म की उपस्थिति डैश के लक्षण हैं। तो ये किसके लक्षण होते हैं? तो ये मानव अपशिष्ट के संदूषण के लक्षण होते हैं। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। कोलीफॉर्म वे बैक्टीरिया होते हैं जो हमेशा मनुष्यों सहित जानवरों के पाचन तंत्र में पाए जाते हैं। ठीक है, और कोलीफॉर्म पौधे और मिट्टी में मिट्टी की सामग्री में भी पाए जाते हैं। ये जो कॉलीफॉर्म होते हैं ये पौधा और मिट्टी के सामग्री में भी पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वायवीय श्वसन क्या है। वायवीय श्वसन क्या है? तो वायवीय श्वसन जो होता है ऑक्सीजन के उपस्थिति में श्वसन की क्रिया को वायवीय श्वसन कहते हैं, यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन की क्रिया को वायवीय श्वसन कहते हैं। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में श्वसन की क्रिया को ये वायवीय श्वसन कहते हैं। ठीक है, और मेढक और कंचुआ केंचुआ केंचुआ त्वचा के द्वारा श्वसन करते हैं। क्या मेढक और केंचुआ किसके द्वारा श्वसन करते हैं? तो ये त्वचा के द्वारा श्वसन करते हैं। आप जानते हैं कि मछली किसके द्वारा, अपना गलफड़ा के द्वारा श्वसन करती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा हो जाता है? जब वृक्क जो है कार्य करना बंद कर देगा तो सब क्या जमा हो जाता है? तो यूरिया का जो अपशिष्ट होता है ये जमा हो जाता है। ठीक है, यूरिया यानी नत्रजनित, रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ या यूरिया क्या हो जाता है, जमा हो जाता है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि दो युग्मकों के संयोजन को कहते हैं। दो युग्मकों के संयोजन को क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं। दो युग्मकों के संयोजन को हम कहते हैं निषेचन। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। निषेचन क्या होता है? जब टेस्ट ट्यूब बेबी का जो प्रयोग किया जाता है तो उसको बाहर, उसको टेस्ट ट्यूब में डाल के जो किया जाता है वही प्रक्रिया निषेचन होता है। उसके बाद उसको गर्भाशय में रखा जाता है। तो नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन को निषेचन कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैविक विकास को डैश के तौर पर परिभाषित किया जाता है, किया गया है। तो जैविक विकास को किसके तौर पर परिभाषित, प्राकृतिक चयन के रूप में परिभाषित किया गया है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन देखते हैं कि वे पौधे जिनमें पौधे के विभिन्न भाग उपस्थित नहीं होते हैं वे डैश समूह से संबंधित होते हैं। तो वो किस समूह से संबंधित होते हैं? तो ये थैलोफाइटा से संबंधित होते हैं। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।